दोस्तों, कुछ दिन पहले YouTube के comment बॉक्स में एक भाई ने ना मुझसे एक सवाल पूछा। उस भाई का सवाल ऐसा था कि उस भाई ने मुझसे ऐसा पूछा कि भाई मुझे ना एक औरत बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं दिल से उसके ऊपर प्यार करता हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि मुझे जो औरत पसंद है ना वो जल्दी से जल्दी मुझसे पट जाए। मुझे वो औरत ना कैसे भी मतलब मेरी ज़िंदगी में चाहिए। मतलब भाई तू कुछ भी कर, पर मुझे कुछ ऐसा तरीका बता कि जिस तरीके से ना मैं उस औरत को पटा सकूँ, पर वो औरत ना मेरी तरफ देखती भी नहीं। मतलब मुझे ना उसका ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करना है। मतलब तू कुछ ऐसा मुझे बता कि जो करने के बाद ना वो औरत मुझे देखे, मतलब वो औरत ना मेरी तरफ अट्रैक्ट हो जाए। तो ऐसा उस भाई को जानना था दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में ना दोस्तों मैं आपको ऐसे टोटल तीन प्रकार के काम बताने वाला हूँ, जो तीन काम करने के बाद ना दोस्तों आप किसी भी औरत का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हो। मतलब अगर कोई औरत आपको देखती भी नहीं है तो वो भी औरत ना ये तीन काम करने के बाद आपको देखने लगेगी दोस्तों। इतनी दोस्तों गारंटी मैं आपको देता हूँ। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। दोस्तों देखो, अगर आपको किसी भी औरत का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करवाना है तो आपको सबसे पहला जो काम करना है और तो कौन सा करना है कि आपको ना मतलब दस बंदों के बीच में, मतलब आपका जो ग्रुप है, आपका जो मतलब जो सर्कल है, उस ग्रुप में या फिर उस सर्कल में अपने सोसाइटी में ऐसा कुछ काम करना है जो काम बाकी के बंदे नहीं कर सकते। मतलब दोस्तों इसका मैं बेस्ट एग्जांपल अगर आपको देने जाऊंगा ना दोस्तों, तो इसका बेस्ट एग्जांपल I think ऐसा होगा कि फॉर एग्जांपल आप ऐसा मानो कि आपका जो ग्रुप है ना वो रास्ते के ऊपर खड़ा है और आपके ग्रुप के सामने ना कोई गुंडे लोग एक औरत की इज्जत के ऊपर हाथ डाल रहे हैं, पर बाकी के लोग ना वहाँ पे बीच में बिल्कुल भी नहीं जा रहे हैं और वहाँ पर वो औरत भी है जो आपको पसंद है। तो आपको ना उस समय मतलब अपने अंदर हिम्मत लाके उस गुंडों से आपको झगड़ा करना पड़ेगा, उस गुंडों को आपको पीटना भी पड़ेगा अगर मतलब ज़रूरत पड़ी तो। मतलब दोस्तों आपको ना उस औरत के सामने ऐसा कुछ काम करना पड़ेगा जो बाकी के पुरुष नहीं कर सकते। दोस्तों इससे क्या होगा कि वो औरत ना आपकी तरफ ऑटोमेटिकली अट्रैक्ट हो जाएगी, मतलब उसका जो ध्यान है ना वो ऑटोमेटिक आपकी तरफ आकर्षित हो जाएगा। मतलब उस औरत को ऐसा लगेगा कि क्या बंदा है यार, मतलब इसने ऐसा काम किया जो बाकी के पुरुष बिल्कुल भी नहीं कर सकते थे। बाकी के पुरुष ना एकदम चुपचाप खड़े थे, पर इसके अंदर इतनी डेयरिंग है कि ये मतलब आगे बढ़ा और उसने उस औरत की इज्जत बचाई। तो ऐसा दोस्तों उस औरत को लगेगा दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों जो दूसरे प्रकार का काम है और तो कौन सा है दोस्तों, अगर आपको किसी भी औरत का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करना है तो आपको ना दोस्तों अपने पैसे का दिखावा करना पड़ेगा। क्या बोला मैंने? पैसे का दिखावा करना पड़ेगा। दोस्तों बहुत सारे लोग मुझे ऐसा बोलते हैं कि भाई पैसे का दिखावा करना ना एकदम गलत बात होती है। तो मैं भी दोस्तों मानता हूँ कि पैसे का दिखावा करना ना एकदम गलत बात होती है, पर अगर आपको किसी भी औरत को इम्प्रेस करना है और वो भी 2022 में, तो आपको पैसे का दिखावा ना दोस्तों एक सौ एक टक्का करना मतलब वेरी मच इंपॉर्टेंट है। क्योंकि दोस्तों जब आप अपने पैसे का दिखावा करोगे ना, मतलब आप उस औरत के सामने अच्छे कपड़े पहनकर जाओगे, अच्छी बाइक लेके, अच्छी कार लेके आप उसके सामने जाओगे तो ऑटोमेटिकली ना उसका ध्यान अपनी तरफ आकर्षित दोस्तों आप करोगे। क्योंकि दोस्तों आप ऐसा मतलब फॉर एग्जांपल समझ लो कि आपके सामने अगर कोई ऐसा बंदा आता है इसके पास ना एकदम अच्छी गाड़ी है, उसके कपड़े भी एकदम अच्छे हैं, तो आपका ध्यान ना ऑटोमेटिकली उस बंदे के ऊपर जाता है। मतलब दोस्तों ऐसा ही होता है दोस्तों, अगर आप अपने पैसे का दिखावा करोगे तो वो औरत ना आपकी तरफ ऑटोमेटिकली आकर्षित हो जाएगी दोस्तों। तो ये दूसरा काम है। उसके बाद दोस्तों जो तीसरे प्रकार का काम है और दोस्तों कौन सा है कि आपको अगर किसी भी औरत का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करना है तो दोस्तों आपको ना अपने ग्रुप में, आपके सर्कल में आपको अपने टैलेंट का प्रदर्शन करना पड़ेगा। दोस्तों फॉर एग्जांपल आप ऐसा मानो कि आप अच्छा गाना गाते हो तो आपको ना दोस्तों अपना टैलेंट अपने ग्रुप में, मतलब आप अगर ऑफिस में हैं, आप अगर कॉलेज में हैं, तो आपने कॉलेज में, अपने ऑफिस में आपको अपना टैलेंट ना आपके दोस्तों के बीच में प्रेजेंट करना पड़ेगा। दोस्तों इससे क्या होगा कि आप ऐसा मानो कि आप अपने ऑफिस में हो और ऑफिस में ना कोई मतलब ऐसा फंक्शन है और उस फंक्शन में ना आप अच्छा गाना गाते हो, तो आपने अच्छा गाना गा के दिखाया तो वो औरत भी दोस्तों आपको देखती रहेगी कि मतलब ऐसा भी बंदा है जो अच्छा गाना गाता है, और उसका ध्यान ना दोस्तों आप ऑटोमेटिकली आकर्षित कर सकोगे। तो और दोस्तों इसके लिए आपके अंदर हिम्मत होना दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये मतलब सारे पुरुषों से मतलब एक काम बिल्कुल भी नहीं होता। कुछ ही पुरुष होते हैं जो एक काम को एकदम आसानी से करते हैं और वही पुरुष औरत को पटाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इतना ही दोस्तों होता है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। आई होप जो मैंने आपको बताया वो आपको सब कुछ समझ आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।